Hello everyone, Dolly Kitchen में आपका स्वाधत है आज मैं आपके लिए एक special dish देकर आई हूँ जो की bread से बनाई जाती है जिसे आप नाश्टे में भी serve कर सकते हैं स्टाकर्स में स्नैक्स की जगा भी serve कर सकते हैं और आप सब्जी की तरह भी खा सकते हैं तो बहुत ही टेस्टी डिश और बहुत ही स्पेशल डिश है। इसे बनाने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी। प्लीज मेरी वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और जाज शेयर करें। तो चलिए दिखते है कैसे बनती है ये ब्रेट की स्पेशल डिश पास्अच्य को बनाने के लिए मैं लीए कुछ ब्रेट स्लाइस, यह मैंने थोटे बढ़े 2-3 एप बाड़ा दे सक्ते हैं, और मैँने वाइड ब्ले लिया है, आप कोई भी ब्रेंड ले सक्ते है, कि अच्छों को एक टॉरी में काटा को और मैझे है थोड़ा सा केटू को ऑर अच्छे से दो对 है यहे दो मुर्च नीन चेंप बेया है यह ऑने अच्छी स्चों स्वैट्टीन चली टवे को फाद को गया पर अगालम को हसे हैं कि लेने अप्र तोड़ा से करेंगी तबारा गशिणाया इसंथ क्या है थोड़ास फराग तबया सड्राइब हो चुका है इसकी ऊपर हम एकना से चलिक भीट पलेट में निकाल लिया है तो हम यह प्रेड़ को अब काट लिया है अब अपने इसाफसे कर सकते हैं बहुत से पहले सेंटर से काटा है और उसके बाद 7 को तीन हीं विचिशों में काट लिया है यह अब मनें बनाते हैं इस से एक स्पेशल डिश कर हैं दो बड़े चममच और इसे अच्छे से गरम उने दे तेल हम गरम हो चुका है इसके अंदर हम दालेंगे प्रीमेच प्याज हल्का साथ ही पत्ता गुंब़ी इसके साथ हम डालेंगे शिल्दा मेर्च। फ्राइ नहीं करना हाँ, अल्का सा अ फ्राइ करना है। यह हमारा जो मसाला है वो फ्राइब हो चुका है। इसके अंदर हम डालेंगे ग्रीन चिली सॉस, फ्लेम हमने लो कर दी है लाज मिच पाउडर, यह हमने डालीई है शैजवान सॉस, टमये तो कैचप लिए अप्राइ्स जाहीं कर देडिये कम्स कि अच्छे से मिछस कर देना है इसे हमने अच्छे से मिछस कर दिया है इसके अदर हम डालेंगे हलका सा और भी बना सकते हैं बैर मैं ने इसको ड्राइब दराया है क्योंकि भी ररी बनाए और बहुत टेस्टी लर्टा इसे हमória में भी खा सकते हैं और सिर्ट्पे सेपस को सिंगे और कोई सब्जी ना समाज आए तो सब्जी की बनकर तयार है। बहुत ही टेस्टी है। आप इसे ट्राइड जरूर करें। घर पर जरूर नाएं। अमीद आपको बहुत ज्यादा पसंद आएंगे। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे। तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक करें। और मेरे चैनल को सब्सक्राइ में दे रखा है